नमस्कार प्यारे बच्चों, क्या हाल है? तो आज बात करते हैं हम लोग, आज हम स्टार्ट करेंगे मैथ। Polytechnic का मैथ तैयार करेंगे। तो आप उम्मीद करते हैं सभी लोग अच्छे से देखेंगे। आवाज क्लियर आ रही सभी बच्चे? आवाज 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 ठीक है, क्लियर? कोई दिक्कत तो नहीं आ रही आवाज में? चलिए क्लियर आवाज आ रही है एकदम? एक बार लाइक करके बताइए जरा फटाफट सारे बच्चे। चलिए सामने देखते हैं हम लोग, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे मैथ। क्या स्टार्ट करेंगे? मैथ। Polytechnic लेवल का मैथ स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। सारे बच्चे बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे, कोई दिक्कत हो कोई समस्या हो तुरंत आप पूछेंगे, ठीक है बेटा। टॉपिक आपका स्टार्ट होगा आज घातांक, क्लियर। तो घातांकों के नियम आपका टॉपिक स्टार्ट होगा। कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बता दें जिससे कि आपको थोड़ी सहूलियत मिल सके। सबसे पहली बात आपको हम बता दें इसमें कि यदि छोटी छोटी बातें हैं, यदि ए की पावर m इंटू ए की पावर n, तो इस कंडीशन में हम लिख सकते हैं ए की पावर m plus N. बात समझ में आ रही है? ठीक है। सेकंड पॉइंट देख लीजिए, ए की पावर m divide by ए की पावर n, यानी कि आधार समान है और गुणा का चिन्ह है तो घातें जुड़ जाएँगी, क्लियर। ऐसे ही आधार समान है, भाग का चिन्ह है तो घातें कैसे हो जाएँगी बेटा? घट जाएँगी। ये बात याद रखना अपने जीवन में बेटा हमेशा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। दिखाई पड़ रहा सारे लाइट वाइट सब एकदम फिक्स है। अब अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है? थोड़ी सी लाइट बफलिंग कर रही थी, अब सही ठीक है। यदि आपको ए की पावर m इस पूरी पावर n दिया जाए तो इस चीज को आप क्या लिख सकते हैं? ए की power m into n, clear, या एम एन, क्लियर। कोई दिक्कत? एक चीज और समझ लो, यदि किसी की पावर जीरो है तो उसका आंसर बेटा एक आता है, क्लियर। तो कुछ पॉइंट सही है छोटे छोटे, क्लियर। यदि किसी पावर जीरो तो उसका आंसर कितना आएगा? एक। एक चीज और समझ लो कि यदि वन अपॉन ए दिया जाए तो इस चीज को हम ए की पावर माइनस वन भी कह सकते हैं, क्लियर। और यदि ए को अंडर रूट के अंदर लिख दिया जाए तो इस चीज को हम क्या लिख सकते हैं? ए की पावर एक बटे दो। अंडर रूट का मतलब होता है किसी पावर एक बटे दो का हो, क्लियर। तो ये कुछ पॉइंट है, इन्हें अच्छे तरीके से नोट कर लेना कॉपी पे। आज आपका मैथ्स का घातांक टॉपिक स्टार्ट हो रहा है तो आप इसे बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे, जानेंगे, मानेंगे। आगे चलते हैं हम लोग, अब इस पे आधारित कुछ क्वेश्चन कराएँगे, उससे अच्छे से समझेंगे आप लोग, ठीक है बेटा। कोई दिक्कत? चलिए थोड़ा बेसिक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन है बेटा, दिखाई पड़ रहा सारे बच्चों को? क्वेश्चन है अंडर रूट एक्स की power five, under root x की पावर फोर, अंडर रूट एक्स की power three, under root x की पावर दो। क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, कोई दिक्कत? चलिए क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका Polytechnic के लिए, ठीक है। तो सारे बच्चे जानेंगे, अच्छी तरीके से समझेंगे, ठीक। आगे चलते हैं, आप बताइए इसका सॉल्यूशन देखेंगे, क्लियर। तो सॉल्यूशन में आपको आंसर दिए जाए क्या?
इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? क्लियर? आवाज क्लियर? ओके गुड। तो आप बताइए ऐसे क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे? इस-, इससे क्वेश्चन को पीछे सॉल्व करते हैं हम लोग, ठीक। आप बताओ ये पावर बाहर निकलेगी, यहाँ क्या रह जाएगा केवल, अगर एक्स स्क्वायर अंडर रूट से बाहर निकलेगा तो यहाँ पे केवल एक्स रह जाएगा, इंटू में एक्स क्यूब पहले से है, बाहर पावर क्या है एक्स की पावर चार, बाहर पावर क्या है एक्स की पावर फाइव। क्लियर? ऐसे ही इसे समझेंगे, इसका इसके साथ गुणा हो जाए तो एक्स की पावर कितनी हो गई, चार हो गई, और एक्स की पावर चार होने के बाद क्यों इसकी पावर अभी एक है ना यहाँ पे, क्लियर। तो ये और ये गुणा में है, पावर जुड़ जाएगी, चार हो जाएगी, चार जब भी पावर पावर बाहर आएगी तो कितनी हो जाएगी, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर? यहाँ पर एक्स की पावर कितनी दी गई है आपको पहले से, कितनी दी गई है, चार। यहाँ पे क्या है एक्स पावर फाइव। क्लियर? आप बताओ गुणा में घातें जुड़ जाएँगी, अंदर पावर कितनी रह जाएगी, एक्स की पावर कितनी रह जाएगी, बताइए जल्दी जल्दी, क्या होगा, एक्स की पावर सिक्स। क्लियर? बाहर क्या निकलेगा बता सकते हो, एक्स की पावर फाइव। क्लियर? अब बाहर जब निकल के आएगा तो क्या निकल के आएगा, एक्स की पावर तीन, आधी हो जाएगी, एक्स की पावर फाइव, इसका इसके साथ गुणा करो क्या होगा, एक्स की पावर पांच और तीन आठ, बाहर निकलेगा एक्स की पावर चार। कौन सा ऑप्शन सही जा रहा है इसका बताइए जरा, नन ऑफ अबव। क्लियर? कोई दिक्कत? सिंपल सा क्वेश्चन था आपका, पावर जैसे जैसे अंडर रूट से बाहर निकली तो आधी होती चली जाती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट डालेंगे। क्वेश्चन है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, लिखेंगे a equal to b की power x, if a equal to b की power x, b equal to c की power y and c equal to a की पावर z। तो आपको बोला गया कि find the value of X Y Z. तो आपसे ये कहा गया कि एक्स वाई जेड का मान क्या होगा। क्लियर? तो प्यारे बच्चों हम बात करते हैं हम लोग एक्स की पावर एक्स वाई जेड का सॉल्यूशन देखते हैं। ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये वेरी इंपॉर्टेंट डाल लो इसे। हम वही क्वेश्चन कराएँगे जो वेरी इंपॉर्टेंट हो। आपको ये बोला है कि ए की पावर ए बराबर बी की पावर एक्स, ये क्वेश्चन दिया गया आपको, कोई दिक्कत? लाइट सही आ रही है, कोई दिक्कत है? चलिए बहुत बढ़िया, शाबाश। तो आपसे ये बताइए सिंपल सी चीज, बी के बदले इस चीज को आप ऐसे लिख सकते हैं। अब बी के बदले तुम क्या लिख सकते हो यहाँ पर, सी की पावर वाई। क्लियर? आप बताओ इसका इसके साथ गुणा हो जाएगा, हाँ या ना? सी की पावर क्या हो जाएगा, वाई एक्स। अब सी के बदले तुम क्या लिख सकते हो, ए की पावर जेड लिख सकते हो। सी के बदले तुमने क्या लिख दिया, ए की पावर जेड। तो ए की पावर यहाँ क्या हो जाएगा ऊपर एक्स वाई जेड, इन तीनों गुणा हो जाएगा आपस में। यहाँ पर कुछ नहीं है तो उसका मतलब यहाँ पर एक है, जीरो नहीं होता, ठीक है। आधार समान है, घातों की तुलना हो जाएगी, तो वन बराबर क्या होता है, एक्स वाई और जेड। क्लियर? कोई दिक्कत? जल्दी जल्दी देखते हैं ये सारे क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन क्लियर। एक बार फिर से देख लो अच्छी तरीके से। ए की ए बराबर बी की पावर एक्स, बी बराबर सी की पावर वाई, सी बराबर ए की पावर जेड। तो find the value of X Y Z. तो एक्स वाई जेड का मान आपने कितना निकाला, एक। कैसे निकाला, एक वैल्यू कोई भी रख दीजिए, बी का मान जो तुम्हें दिया गया उसे उठा के रख दिया, इन दोनों का गुणा हो जाएगा। इन दोनों गुणा होने के बाद इसे ऐसे लिख देंगे, जो सी है सी के बदले तुम ये चीज लिख सकते हो, वही मैंने लिख दी। और जब तीनों गुणा हो जाए एक्स वाई जेड का मान आ जाएगा एक के बराबर, समान कर लेंगे। क्लियर? कोई दिक्कत? एक क्वेश्चन लिख लीजिए।